नमस्कार, राश्ची मुक्त विद्याली सिक्षा संस्थान के स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं प्रतीक उपाध्याय, सहाय का अचार्य, आज हम लोग घनाव एवं घन के बारे में जानने और समझने का प्रयास करेंगे। घनाव एवं घन को जानने से पहले हमें कुछ द्वी वीमी आकरितियों के उदाहरण देखने होंगे। वृत, वर्ग, आयत, त्रिभुज एवं चतुरभुज समतल आकरितियों के उदाहरण हैं। समतल आकरितियों की दो विमाय होती हैं और इसलिए इन्हें हम द्री वीमी आकार कहते हैं ऐसे आकार जो तीन दिशाओं में विस्तारित होते हैं उन्हें हम त्री वीमी आकार या आकरित कहते हैं जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, घनाब, बेलन, शंकु, घन एवं पिरामिड दिखाई पड़ रहा है, ये सारी आकरितियां, त्री वीमिय आकरितियां कहलाती हैं, इन में सीर्स होता है, फलक होता है, किनारा होता है, आवश्यक नहीं कि सभी में हो, लेकिन इन सभी आ आकरित होती है, आयताकार कागच के पन्नों को एक के ऊपर एक रखने से जो आकरिति प्राप्त होती है, उसे हम घनाब कहते हैं, आप चित्र में देख सकते हैं, आयताकार आकरितियां दिखाई पड़ रही हैं, उन्हें एक के ऊपर एक रखने से हमें घनाब जैसी आकरिति प्राप्त होती है उदाहरण के लिए रबर जिसे आप कॉपी पेंसिल से लिखने के बाद मिटाते हैं माचिस की डिबबी पेंसिल बॉक्स जो आप स्कूल ले जाते हैं डस्टर साबुन का डिबबा इत्याद सभी त्री वीमिय आकृतियां हैं और यह सारी आकृतियां के उदाहरन हैं आईए अब हम घनाब के अलग-अलग भागों के बारे में जानने का प्रयास करें घनाब में आठ कोने होते हैं गनाब के इन आठ कोनों को उनका शीर्ष कहते हैं घनाब के धाचे को बनाने वाले रेखा खंडो को किनारा या कोर कहते हैं घनाब में कुल बारह कोर होते हैं घनाब के आयताकार अथवा वर्गाकार बाहरी भाग को प्रिस्ट कहते हैं घनाब में कुल छे प्रिस्ट होते हैं और इस प्रकार हम देख सकते हैं कि घनाब में सरवांग सम फलकों के कुल तीन युग्म होते हैं अगर हम घनाब को बनाने का प्रयास करें तो कुछ इस तरह की आगरित घनाब कहलाती है इस घनाब में आप देख सकते हैं कि कुल आठ सिर्स हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ इन्हें हम घनाब का शीर्स कहते हैं घनाब के ढाचों को बनाने वाली रेखा खंडों को घनाब का किनारा कहते हैं आप देख सकते हैं इसे हम घनाब का किनारा कहेंगे अगर इनकी संख्या गिनी जाए तो ये कुल बारा होती हैं हम कर सकते हैं कि घनाब में कुल बारा किनारे होते हैं घनाब के आयताकार अथवा वरगा कार बाहरी भाग को प्रिस्ट कहते हैं आप देख सकते हैं कि घनाब में कुल 6 प्रिस्ट होते हैं, चित्र में भी आप देख रहे हैं कि अलग-अलग एक प्रिस्ट उपर, एक प्रिस्ट नीचे और चारो तरफ से चार प्रिस्ट दिखाई पड़ रहे हैं, इन्हें हम इसमें देख सकते हैं, एक प्रिस्ट ये है एक, दूसरा प्रिस्ट ये है दो, तीसरा प्रिस्ट ये है तीन, और उसी तरह से कुल तीन प्रिस्ट इसके पिछले भाग पे भी होंगे, इस तरह से हम देखेंगे कि घनाब में कुल छे प्रिस्ट होते हैं. चित्र में आप देख रहे हैं कि घनाव में कुल 6 प्रिस्ट दिखाई पड़ रहे हैं इन में से उपर और नीचे के प्रिस्ट जो है वो एक दूसरे के सरवांगसम है उसी तरह से दाएं बाएं के दो प्रिस्ट एक दूसरे के सरवांगसम है और आगे और पीछे के दो प्रिष्ट एक दूसरे के सर्वांगसम है इस प्रकार हम देखते हैं कि घनाब में सर्वांगसम फलकों के कुल तीन युग पाए जाते हैं आईए अब हम घनाब के प्रिष्टिय छेत्रफल को जानने का प्रयास करें हमें पता है कि घनाब में कुल 6 प्रिस्ट पाय जाते हैं, घनाब का कुल प्रिस्टिय छेत्रफल उनके सभी 6 फलकों के प्रिस्टिय छेत्रफल के योग के बराबर होता है, चित्र में आप देख रहे हैं, टूथ पेस्ट के एक डिब्बे को दिखाया गया है, यह डिब्बा घनाप के आकार का है अगर इस डिब्य को खोला जाए तो चित्र जैसी आकरित आपको दिखाई पड़ेगी जिसमें प्रिस्ट एक उसके उपर प्रिस्ट दो फिर प्रिस्ट तीन प्रिस्ट चार प्रिस्ट पांच और प्रिस्ट छे दिखाई पड़ेंगे घनाप के प्रिस्टिय छेतरफल को ग्याद करने के लिए हमें अलग-अलग इन 6 प्रिस्टों के छेतरफल को ग्याद करना होगा और फिर इन 6 प्रिस्टों के छेतरफल को हम जोड़के घनाप के कुल प्रिस्टिय छेतरफल को ग्याद कर सकते हैं इस प्रकार घनाप का कुल प्रिस्टी छेत्रफल बराबर प्रिस्ट एक, धन प्रिस्ट दो, धन प्रिस्ट तीन, धन प्रिस्ट चार, धन प्रिस्ट पांच, धन प्रिस्ट छे का छेत्रफल कहलाएगा एदि हम किसी घनाप की कल्पना करें या जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं कि घनाप की लंबाई L, चवडाई B और उंचाई H हो तो अलग-अलग 6 प्रिस्टों के छेत्रफल को हम इस प्रकार लिख सकते हैं प्रिस्ट 1 का छेत्रफल H गुणे L, प्रिस्ट 2 का छेत्रफल B गुणे L, प्रिस्ट 3 का छेत्रफल L गुणे B, अगले प्रिस्ट का छेत्रफल L गुणे H, फिर B गुणे H और L गुणे B प्राप्त होता है और इस प्रकार हम देखते हैं कि घनाप के प्रिस्थी छेत्रफल को 2 into LB plus BH plus HL के रूप में प्राप्त किया जा सकता है जहां L, B, H comes घनाप के 3 कोर हैं घनाप का प्रिस्थी छेत्रफल इस प्रकार से हम 2 गुड़े L into B plus B into H plus L into H के रूप में प्राप्त कर सकते हैं जहां L, B, H करमसर घनाप के 3 कोर हैं घनाप की दिवारे अर्था तल एवं सीर्ष के अतिरिक्त फलक पार सुप्रिस्थ का छेत्रफल प्रदान करती हैं उदारण के लिए जिस घनाबाकार कमरे में आप अत्वा हम बैठे हुए हैं उस कमरे की चारो दिवारों का कुल छेतरफल कमरे का पार सुप्रिस्टी छेतरफल कहलाता है जिस कमरे में हम बैठे हैं या आप बैठे हुए हैं उसमें कुल चार दिवारे हैं अगर हम चारो दिवारों के छेतरफल को निकालने का प्रयास करें तो वह घनाप का पार सुपरिस्टी छेतरफल कहलाता है जो कमरा होता है वो घनाब के अकार का होता है तो चारो दिवारों के छितरफल को जोड़ करके हम कमरे का पार्सुप्रिस्टी छितरफल ग्यात कर सकते हैं चित्र में आप देख रहे हैं कि फर्स और छत को ऊपर की तरफ अलग-अलग दिखाया गया है वो पार्सुप्रिस्ट में नहीं आता है सिर्फ चारों दिवाले ही पार्सुप्रिस्ट में आती हैं अतक घनाब का पार्सुप्रिस्टी छेत्रफल दो गुणे H इंटू L धन B इंटू H के बराबर होगा जिसमें छत और फर्स के छेत्रफल को छोड़ दिये जाएगा अतक घनाब का कुल प्रिस्टी छेत्रफल उसके पार्सुप्रिस्टी छेत्रफल मतलब उसकी जो चार दिवाले होती हैं उनका छेत्रफल धन आधार और छत के छेत्रफल या फर्स और छत के चेतरफल के बराबर होता है इसको हम पार्सु प्रिस्टी चेतरफल धन दो गुणे आधार का चेतरफल के रूप में लिख सकते हैं क्योंकि जो चेतरफल आधार का होता है वही चेतरफल उसके उपरी भाग का भी होता है घनाब के प्रिस्टी चेतरफल और उसके द्वारा घेरे गया इस्थान की माप होता है चुकि घनाब अनेक आयताकार आकरितियों को एक के उपर एक रखकर प्राप्त होता है जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं अतह यदि प्रतेक आयत का छेत्रफल ए हो तथा उन्हें एच उचाई तक एक के उपर एक रख कर घनाब प्राप्त किया गया हो तो घनाब द्वारा घेरा गया इस्थान अर्थात घनाब का आयतन आयत के छेत्रफल और उसके उचाई के बराबर होगा इस प्रकार घनाब के आयतन को आयत के छेत्रफल और उचाई के गुड़नफल के रूप में हम देख सकते हैं इसे हम V is equal to L into B into H कहेंगे यदि घनाब की उचाई H लंबाई L और चोड़ाई B हो तो घनाब के आयतन को L गुणे B गुणे H के रूप में हम लिख सकते हैं जहां L, B और H घनाब की करमसर लंबाई चोड़ाई एवं उचाई है आईए अब हम घन के बारे में जानने का प्रयास करें घन एक त्री वीमिय ठोस आकरित होती है इसके पहले हम लोगों ने घनाब के बारे में जाना घनाब में जब सभी फलक अथवा प्रिस्ट बराबर हो जाते हैं तो वह आकरित घन कहलाती है घनाब में जब जब सभी फलक और प्रिस्ट बराबर हो जाते है तब वह आकृत घनाव से घन बन जाती है। जीसा कि आप चित्र में देख रहे हैं एक वरगाकार आकृत दिखाई पड़ रही है जिसके सारे फलक वरगाकार दिखाई पड़ रहे हैं। अर्थात घनाव में जब लंबाई, चोड़ाई और उंचाई बराबर हो जाए तो वह आकरित घन कहलाती है अब हम घनाव की तरह ही घन के अलग-अलग भागों को जानने का प्रयास करेंगे घन में भी कुल आठ सीर्स होते हैं जैसा कि घनाव में हम लोगों ने देखा इस तरह से हम देखते हैं कि शिर्स की संख्या घनाव की तरह ही घन में भी आठ होती है घन में भी घनाव की तरह ही 12 कोर होते हैं घन में भी प्रिष्ट छे होते हैं जैसे हम जानते हैं घनाव में भी छे प्रिष्ट होते हैं लेकिन घन और घनाव में जो महत्वपूर्ण अंतर है वह यह है कि घन के सभी छे प्रिष्ट सरवांगसम होते हैं जबकि घनाव में कुल तीन सरवांगसम प्रिष्टों का करें घं का प्रिस्टी छेत्रफल उसके सभी छे फलकों के प्रिस्टी छेत्रफल के योग के बराबर होता है अगर हम एक घं की कल्पना करें जिसका एक फलक ए सेंटिमीटर हो तो इस घं का प्रिस्टी छेत्रफल सारे छे फलकों के प्रिस्टी छेत्रफल के योग के बराबर होगा हम देख रहे हैं कि घंड में जितने प्रिष्ट हैं वो सभी वर्गाकार हैं अता घंड का एक प्रिष्ट का छेत्रफल उसके उस वर्गाकार प्रिष्ट के छेत्रफल के बराबर होगा और हम जानते हैं कि वर्ग का छेत्रफल उसके भुजा के वर्ग के बराबर होता ह इस तरह घन का प्रिष्टिय छेत्रफल 6a² होगा जहांपे ए घन की एक कोर्या एक भुजा है घन का आयतन घन घनाब का एक विशेश उदाहरन है जिसमें लंबाई, चोडाई और उचाई तीनों ही बराबर होती है अता घन का आयतन उसके किसी एक किनारे के घन के बराबर होता है इस प्रकार हम घन के आयतन को किनारा, गुणे किनारा, गुणे किनारा के रूप में लिख सकते हैं या V is equal to A into A into A के रूप में लिख सकते हैं जहां A घन के एक भुजा है अत्वा एक किनारा है तो इस प्रकार आज हम लोगों ने घनाब और घन के बारे में जानकारी हांसिल की ये देखा कि घनाब में कितने सिर्स होते हैं, कितने कोर होते हैं और कितने प्रिस्ट होते हैं ये भी हम लोगों ने देखा कि घनाप में कुल आठ सीर्स, बारह कोर और छे प्रिस्ट होते हैं। घन घनाप का एक विशेश उदाहरण है जिसमें घनाप की लंबाई, चोड़ाई और उचाई जब बराबर हो जाए तो वो एक दूसरी प्रकार की जियामिती आकरित में बदल जाता है जिसे हम घन कहते हैं। घन अत्वा घनाप दोनों का ही प्रिस्टी छेतरफल उसके सभी छे फलकों के प्रिस्टी छेतरफल के योग के बराबर होता है। आशा है कि आपको ये बातें समझ में आई होंगी। धन्यवाद।